हाई फ्रेंट्स वेलकम टू मैं चैनल बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का तो फ्रेंट्स आज हम एक नई मेडिसीन का डिव्यू देखेंगे इस मेडिसीन के बारे में मैं आपको बताऊंगी इसकी यूजेज डूसेज बेनिफिट्स आप इन टैबलेट्स को कैसे यूज कर सकते हैं और इसको बहुत से डॉक्टर भी प्रिस्क्राइब करते हैं तो भी आपको यह कैसे लेनी है और इसे लेते वक्त आपको किन किन बातों का खयाल रखना है या सब कुछ मैं आपको बताऊंगी अगर वीडियो पसंद आती है तो चैनल को लाइक और करके जरूर जाना आज हम बात कर रहे हैं सुहागरा 100 mg टैबलेट की और इसमें आपको 50 mg का भी वेरियंट अवेलेबल हो जाता है अब यह तोटली आपके उपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा वाला वेरियंट यूज कर रहे हैं इस टैबलेट का इस्तिमाल इरेक्टाइ यह बहुत सी वजह से हो सकता है जैसे आप बहुत जादा ठक जाते हो या फिर डिप्रेशन में हो या फिर पूरुशों को जो मानसिक तनाव होता है इस वजह से भी ऐसा हो सकता है यह होने की बहुत सारी वजह है लेकिन इसे ठीक करने का यह एक इलाज है इसे डॉक्टर आ आपके जो भी पुरुश है इनके प्राइवेट पार्ट की जो रख्तवाईनिया होती है इनको आराम देकर खून का बहाव को अच्छा बनाता है और साथ ही में आपकी sexual power को बढ़ाता है आपके जो प्राइवेट पार्ट होते हैं इनको उत्तेजित करने के लिए इस tablet का इस् इसको दिन में दो बार लेना भी आपके सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है यह आपके जो प्राइवेट पार्ट होता है जो लिंग होता है पुरुशों का इसके अंदर तनाव बढ़ाने का काम करता है और अगर आपको दिल सम्मंदी कोई बिमारी है तो इससे बिल्कुल भी आपको नहीं लेना है क्योंकि इसको लेने से आपके अंदर की जो सेक्शनल पावर है यह बढ़ने के साथ दिल की धरकन बढ़ने का भी इसमें बहुत जादा खत्रा होता है तो ऐसे में आपको थोड़ा सा ध्यान देकर इसको लेना है इसको कंटिनियूसले लेना भी हाथ सेहत के लिए बहुत जादा हानिकारक हो सकता है इसको आप खाने के साथ या बीना खाए दोनों तरीके से ले सकते हैं लेकिन इसको खाने के साथ लेना आपके लिए बहुत अच्छा साबित हो सकता है क्योंकि इससे आपको पेट की बीमारी बिल्कुल भी नहीं बीना खाय अगर आप इसको लेंगे तो इसका जो उत्तेजित होने का जो पावर है इसको बरदाश करना भी बहुत से लोगों को नहीं हो पाता है तो ऐसे में अगर पेट खाली हो तो पेट की बीमारी आप अलग से हो सकती है तो इसको खाने के साथ लेना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो अवदी के हिसाब से चलती है जैसे मैंने बताया कंटिनियूसली और बार बार लेना आपके लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक हो सकता है हफते में आप इसको दो या तीन बार यूद्स कर सकते है साथी में इसके साइड इफेक्ट जो है वो नॉमिनल आ रहे है तो सोचिए कि अगर आप भी ना खाई लेंगे तो आपको पेट के प्रॉब्लम जरूर होंगे तो दिन में एक बार ही इसको लेना आपके लिए अच्छा है दिन में दो बार लेने से भी बहुत ज़्यादा तनाव आपकी रड़कन के उपर बना रह सकता है अगर जैसे म आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है इसको आपको सेक्शुल इंटरकोर्स के एक गंटे पहले लेना भी जरूरी है क्योंकि इसका असर होते आपको आदा गंटा और उससे थोड़ा सा उपर लग जाता है तो एक गंटे पहले अगर आप लेंगे तो आपकी जो पहले तो इसको अलकॉल के साथ भी लेना आपके लिए मुश्किल भरा हो सकता है और अगर आप इसको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के साथ लेते हैं तो डॉक्टर जरूर आपको कंसल्टेशन देंगे इस बारे में इसको घर में रखकर लेना बहुत ज्यादा हानिकार रेक्ट है तो और आज हम सुहागरा की बात करते हैं तो देखो इसमें आपको एक कंटेन मिलता है सिल Peng इनवें साइट्रेट और ये आपको आपको वन स्ट्रिप मिलने वाली है और वन स्ट्रिप की जो कीमत है वह आपको यहाँ पर आ रही है 192 रूपीज तो अभी भी यह चल रही है एक्सपाइरी में तो आपको इतने की मिलेगी मैं थोड़ा सा क्लियर कर देती हूं आपके लिए तो फ्रेंट्स 192 रूपीज इतनी इसकी कीमत आ रही है और अभी भी देखो एक्सपाइरी में चल रही है तो आपको इतने की मिलेगी अगर आप इसे अभी लेने जाओगे तो आप अगर किसी और कंपनी की टाबलेट को ले रहे है तो हो सकता है कि आपको थोड़ी सी महंगी या सस्ती मिल सकती है यह तोटली अपने अपनी कंपनी के उपर डिपेंड करता है हर कंपनी के अपने अपने प्रैजस होते है तो फ्रेंट्स वीडियो पसंद आती है आपको तो चैनल को लाइक शेर सब्सकाइब जरूर कर देना और इसी टाइप्स के और भी वीडियो को लिए हमेशा मेरी चैनल पर एविलेबल रही है तो आपको मेरी चैनल पर मिल जाएगा तो पूरा देखने के लिए थैंकि सू मैच